तो हलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग उमीद करते हैं आप अच्छे होंगे और खुस होंगे फ्रेंट्स इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप जीमेल में कैसे लॉग आउट हो सकते हैं लेकिन उसे पले friends एब आप मेरे चैनल पे नए हैं तो friends आप हमारे चैनल को जरूर सबस्क्राइब कर लें और सबस्क्राइब करने को पास वाले notification bell को जरूर दबा दें ताकि आगे मेरे आने वाले video का notification आपको मिलता रहJean तो चलिए फ्रेंट्स अब आपको बताते हैं कि आप अपने Gmail में कैसे Logout हो सकते हैं तो फ्रेंट्स उसके लिए सबसे पहले आपको जाना होगा अपने Gmail Application में मैं चला जाता हूँ अपने Gmail Application में तो friends Gmail application में जाने के वाद आपको आना है यहाँ उपर side कोने में और यह 3 line के icon पर कर देना है click मैंने कर दिया click तो friends उसके वाद आपको यहाँ पर करना है click और friends यहाँ पर click करने के वाद आपके सामने कुछ इस तरह से page open हो जाएगा तो friends अब आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ option मिल रहा है manage account का तो आपको यहाँ पर कर देना है click मैंने कर दिया click और friends उसके वाद आपके सामने कुछ इस तरह से page open होगा तो friends आपको यहाँ google पर कर देना है click मैं कर देता हूँ click और फ्रेंट्स Google पर क्लिक करने के बाद आपके सामने वो सारे Gmail अकाउंट आ जाएंगे जो कि आपके Mobile में Sign In होंगे तो फ्रेंट्स अब आपको जिस भी अकाउंट से Log Out होना है तो आप उस पर कर देजिये क्लिक जैसे कि देखिए मुझे ये नीचे वाला एकाउंट से लॉग आउट होना है तो मैं इस पर कर देता हूँ क्लिक तो फ्रेंट्स क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन होगा तो फ्रेंट्स आपको आना है बिल्कुल यहाँ नीचे और यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि हमें दो आपसन मिल रहा है पहला है साइन नौ का और दूसरा है रिमूव का तो हमें इस जीमेल से लॉग आउट होना है इसलिए हमें रिमूव पर कर देना होगा क्लिक तो चलिए मैं कर देता हूँ क्लिक तो friends remove पर click करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से message सो होगा delete this account will delete all of its message contact and other data from the phone मतलब आपके phone में इस Gmail के थूरू जितने भी data होंगे वो सारे delete हो जाएंगे तो friends उसके बाद आपको सीधा यहाँ remove पर कर देना है click चलिए मैं कर देता हूँ click तो friends आप आप देख सकते हैं कि remove पर click करने के बाद वो Gmail account हमारे phone से remove हो चुका है यानि कि हम उस Gmail account से log out हो चुके हैं तो friends इसी तरह से आप भी अपने Gmail account में log out या फिर remove हो सकते हैं तो friends उमीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा तो friends आप इसे like जरूर कर देना और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या friends अगर आप मेरे चैनल पर पहली वार आए हो तो friends आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और पास वाले notification bell को दवा कर all के option पर जरूर क्लिक कर देना क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसे वीडियो इस चैनल पर लेकर आता रहता हूँ तो चलिए friends मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई